हे गाइस, तो कैसे हो आप सब। तो आप में से बहुत लोगों के सवाल थे कि क्या हमें नारुतो शिप्पुडेन इस साल दो हज़ार तेईस में देखने को मिल सकता है। तो गाइस देखो, इसके चांसेस है भी और नहीं भी, क्योंकि देखो नारुतो का अभी तक सीजन फोर तक सोनी ये चैनल पे दिखा दिया गया है, जिसमें शायद एक सौ दस एपिसोड्स तक अभी तक दिखा दिया गया है और नारुतो में कुल मिलाकर दो सौ बीस एपिसोड्स हैं। और नारुतो का जो सीजन फाइव, सिक्स, सेवन, एट है वो आने वाला है, क्योंकि उसकी डबिंग अभी प्रोग्रेस में है। और मुझे लगता है कि सीजन एट तक में नारुतो का एक सौ दस एपिसोड जो बाकी है वो भी दिखा दिया जाएगा। तो अगर नारुतो के न्यू एपिसोड्स सोनी ये पे जल्दी से चालू हो गए तो हो सकता है कि हमें इसी साल के एंड तक नारुतो शिप्पुडेन भी हिंदी डब के साथ देखने को मिले। और यार आपको एक बात बताऊं, नारुतो के जो एक सौ दस एपिसोड्स अभी बाकी हैं जो सोनी ये चैनल पे आएंगे, तो एक सौ दस में से आधे से ज्यादा, मतलब बहुत ज्यादा, सिर्फ फिलर एपिसोड्स ही होने वाले हैं, जो कि बहुत ही ज्यादा यार बोरिंग है, जो कि आपको देखने में बिल्कुल भी मजा नहीं आएगा। क्योंकि जो नारुतो साकुरा वो लोग जो सास्के को ढूंढने के लिए निकले हैं, तो इसका जो कंटिन्यू पार्ट है वो अब आपको देखने को मिलेगा सीधा नारुतो शिप्पुडेन में। मतलब यार अब नारुतो में वो उतना मजा नहीं आएगा, आप लोग यार बोर हो जाओगे। तो अब यार नारुतो शिप्पुडेन में ही यार मजा आएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि जो सोनी ये है वो नारुतो के फिलर एपिसोड्स को यार स्किप कर दे और उनको वो डब ना करे और सीधा नारुतो शिप्पुडेन को स्टार्ट कर दे। तो देखते हैं क्या होता है। अगर जैसा मैंने बोला है अगर वैसा हुआ तो नारुतो शिप्पुडेन आपको बहुत ही जल्द देखने को मिल सकता है सोनी ये में हिंदी डब के साथ। और नारुतो शिप्पुडेन में बहुत सारे राज खुलने वाले हैं, जैसे इताची ने सास्के के विलेज को क्यों तबाह किया और उसने अपने ही मम्मी डैडी को क्यों मारा। और उसके बाद हमें ककाशी का भी बैक स्टोरी देखने को मिलने वाला है कि उसके आंखों में सारिंगान किसने डाला। और भी हमें बहुत कुछ जानने को मिलेगा, जैसे नारुतो के पापा कौन है, नारुतो के अंदर ही नाइन टेल्ड फॉक्स को कैद क्यों किया गया, और भी बहुत सारा कुछ पता चलने वाला है। और न्यू न्यू कैरेक्टर्स के एंट्री भी मिलने वाले हैं। तो जिन्होंने नारुतो देखा है उनको नारुतो शिप्पुडेन में दुगना नहीं, तिगुना नहीं, चौगुना से भी ज्यादा मजा आएगा।